हाई फ्रेंज वेलकम वेक टू मैं चैनल आज मैं फिर से आपके लिए एक नई डिसीपी लेकर आई हूँ वो है शूजी का हलवा तो इसे बनाना बहुत ही आसान है और काने में भी बहुत टेश्टी है तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं सूजी के हलवा बनाने के लिए मैंने पहले से एक पेन पे गी को गरम होने के लिए रख दिया है और अभी गी गरम हो चुका है इसमें हम अभी एक कप सूजी डालेंगे और उसे अच्छी तरह से फ्राइब करेंगे गैस को मीडियम फ्लेम पे रखके उसे फ्राइब करेंगे जब तक इसका color तोरा सा change नहीं हो जाता सूजी का तब तक उसे fry करेंगे हम सो ये दीखिए हमारा सूजी का color जो है वो काफी change हो चुका है अब इसमें हम पानी डालेंगे जिस cup से सूजी डालाता उसे cup से 3 cup पानी डालेंगे मैंने 2 cup डाल दिया है अभी और 1 cup डालेंगे ये तीन cup हो गया है और इसे अच्छी तरह से mix करेंगे mix काइने के बाद गया है यहां हीा बंदा कब चाप चिंडिया है उसको डालूंगी और उसे भी ऑच्छी तरह से mix कहलेंगे और अगर आपको लगे कि सूजी पे पानी कम है अभी तो आप और एक कप डाल सकते है पानी आपके हिसाब से और उसके बद मैंने यहाँ पे तीन एलाइची तोर कर लिए है उसे भी डाल लूँगी आप लोग एलाइची पाउडर भी डाल सकते हैं मैंने यहाँ पे तीन एला इसमें तौरा सा ड्राइफूट टालेंगे इसे भी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और से तो रस्ता और सुकाएंगे हम सो यह दिखे फ्रेंस हमारा हल्वा जो है वह अभी हो चुका है मैं एक बाउल पे ले लिए है अभी हम इसमें तोरह ड्राइफुट डालेंगे यह ओप्शनल है आप लोगों को अगर गी अच्छा लगता है तो ही डालना गी को एक चमच यहाँ पर मैंने देशी गी रिया है उसे भी डालूंगी फ्रेंड्स हमारा हल्वा रेड़ी है अभी और आप देशी तरह से बनाएए और काईए और इंजोई कीजिए अपने पेमिले के साथ भी अपने दोस्तों के साथ भी अगर आज की रेसिपी मेरी अच्छे लिगी हो तो मुझे लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और मेरे चनल पे नए हो तो मेरे चनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए बाई फ्रेंड्स